जैसे मैं आपको सी बक्थोन का उदान देता हूँ, आप सभी सी बक्थोन के बारे में जानते होंगे, लदाग शेत्रे में पाए जाने वाला ये प्लांट माइनस 40 से प्लास 40 डिक सेंट्रिगेड में कठोरतम तापमान को सहर करने की ताकट रखता है, चाहे जितना सूखा हो ये अपने आप फलता फूलता है, इसके आउश्यदिये गुणों का जिक्र आठवी सदी में लिखे गए तिब्बती साहिते में भी मिलता है, देश और विदेश के कई आधुनिक रिसर्स संस्तानों ने इस सी बक्थोन को बहुती मुल्यवान माना है, ब्लाट प्रेशर की समस्या हो, बुखार हो, ट्यूमर हो, स्टोन हो, अलसर हो, या फिर सर्दी खासी हो, सी बक्थोन से बनी अनेक तरह की दवाईयां इनमें लाब देती है, एक स्टडी के मुताबिक, दुनिया में उपलब्द, सी बक्थोन में पूरी मानव जाती की विटामिन सी की जरूत अ एक ऐसा पौधा है, जिसका जड़, पत्ता, फल, फल के अंदर का बीज, सभी उपयोगी हैं, सी बक्थोन अंटी एजिंग, अंटी कैंसर, एवं अंटी डिजीजिस हैं, इसे विटमिन्स और मिनेरल्स का भंडार भी कहा जाता है, सी बक्थोन में संत्रे से 12 कुना जादा सी, गाजर से 3 कुना जादा विटमिन A, सभी प्रकार के फलो से जादा विटमिन E और जिंसिंग से 5 कुना जादा SOD पाया जाता है, सी बक्थोन में विटमिन K और विटमिन P भी पाया जाता है, इसमें कई सारे अमीनो एसिट्स भी मौजूद है, सी बक्थोन में 190 से जाद बायो आक्टिव कंपाउंट्स मौजूद हैं। इन्हीं गुणकारी तत्वों की वज़े से सी बक्तौन की और एक फैल्यू बहत्तर हजार से भी ज्यादा है। ये रेश्पोकेर दो सुबह, दो दुपह, दो शाम को हम लोगों ने ली, हमें बिल्कुल कफ नहीं हुआ या जिनको थोड़ा बहुत हुआ था, उनका सौई के नाके तक का भी कफ रेश्पोकेर ने निकाल के जड़ों से साफ कर दिया। एनिको को भी सी बक्तों दिया जा रहा है। झाल कि झाल कुछ है। झाल कि बक्तों दिया। झाल कि दो शी जा है। झाल झाल